नए हफ्ते की शुरुआत के संकेत दुनिया भर के बाजारों से, लेकिन पिछले हफ्ते की शानदार तेजी और रिकॉर्ड हाई पर बंद होने के बाद आज का सबसे बड़ा सवाल है कि क्या आज नया लाइफ हाई बनेगा? लेंगे इस सवाल का जवाब। स्वागत है आप सब आप सबका share bazar live में। नमस्कार, मैं हूं अनिल सिंह।
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। रिकॉर्ड हाई बाजार की यहां से चाल, पिछले हफ्ते की दमदार तेजी के बाद अब का एक्शन कहां पर करना है फोकस, ढेरों सवाल करनी है अनिल जी से और जानना है उनका जवाब। एक्शन पैक्ड दिन, एक्शन पैक्ड हफ्ता भी रह सकता है, तो उस पर भी करेंगे चर्चा। आज के ट्रिगर्स क्या है पहले ये तो बताएं सर।
जी, ट्रिगर्स वैसे दुनिया भर के बाजारों से आ रहे हैं, थोड़ी सुस्ती हल्की कमजोरी के है। अमेरिकी बाजारों में गिरावट का माहौल रहा शुक्रवार को।
जी।
अच्छी तेजी के बाद छः दिनों के बाद लगातार छः दिन मजबूत होने के बाद नैस्डैक में कमजोरी रही। डाउ भी दिन के निचले स्तरों के आसपास जाकर बंद होते दिखे, तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग का माहौल अमेरिकी बाजारों में लंबे वीकेंड के पहले रहा। लंबा वीकेंड में इसलिए कह रहा हूँ कि आज अमेरिकी बाजारों में है छुट्टी, तो तीन दिनों की छुट्टी के पहले एक तरफा तेजी होने के बाद थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग करना अमेरिकी बाजारों में लोगों ने मुनासिब समझा। दूसरा, अब आपके लिए एफ आईज और घरेलू फंड की खरीदारी के दमदार आंकड़े आते हुए दिख रहे हैं। अप्रैल से लेकर अब तक टैक्स कलेक्शन के आंकड़े जो आए हैं वो बहुत ज़बरदस्त आते हुए दिख रहे हैं। पंद्रह जून को आप जानते ही हैं कि एडवांस टैक्स की पहली किश्त आपको भरनी होती है और वो किश्त के मुताबिक 11 परसेंट डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और आज से सोवरेन गोल्ड बॉन्ड जो जारी किए जाते हैं हर साल सरकार की तरफ से, वित्त वर्ष 2024 की पहली सीरीज शुरू होती दिख रही है।
ओके, तो यह है आपके लिए कुछ बड़ी बातें और आज के कुछ अहम ट्रिगर्स जहां पर करनी है बातचीत। आई थिंक सबके मुंह पर एक ही सवाल है सर, आज जो होना है बाजार में वो सब पहले जानना चाहते हैं और जानना यही चाहते हैं कि क्या आज बाजार नया रिकॉर्ड लगा सकता है। बैंक निफ्टी ने तो पहले ही इस रनअप में रिकॉर्ड लगा दिया, निफ्टी 20-25 पॉइंट से रह गया। फ्राइडे को एक अटेम्प्ट आया था, हम बात भी कर रहे थे कि अटेम्प्ट आ सकता है, आया, आखिरी पड़ाव पर नहीं जा पाया। बट आज सुबह ठीक है, थोड़ी ग्लोबल सुस्ती है, बट जैसे आप कहते हैं अमेरिकी बाजार बंद रहते हैं तो थोड़ा फ्री हिट रहता है। <laughs> एसजीएक्स निफ्टी अभी अच्छे मूड में दिख रहा है। तो पहले ये बताइए सर, आज क्या नए रिकॉर्ड अटेम्प्ट कर सकता है बाजार?
संभावना पूरी है दीप, और माहौल भी ठीक है, स्टेज भी बना हुआ है, कोई ऐसी वजह नहीं कि हम नए लाइफ हाई की तरफ ना बढ़े या लाइफ हाई ना छुए। पहली चीज़ तो ये कि ग्लोबल सपोर्ट नहीं है, ये ज़रूर है। अगर थोड़ा भी अमेरिकी बाजार ऊपर बंद होते हैं और साथ ही डाउ फ्यूचर्स भी आपको 30-40 पॉइंट नीचे ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं, तो थोड़ा सपोर्ट मिसिंग है।
जी सर, हम्म,
और एशिया में निक्केई को छोड़ दे तो बाकी सारे बाजार थोड़े सुस्त है।
एब्सोल्युटली,
तो दो तरीके से आप देख सकते हैं। अगर आप सिर्फ रिकॉर्ड के लिहाज से देखते हैं कि क्या पहली दिसंबर 2022 के बाद अठारह हज़ार आठ सौ सतासी के ऊपर अठारह हज़ार आठ सौ अट्ठासी, one double eight double eight, ये है वो मैजिकल नंबर जो आप हम सब स्क्रीन पर देखना चाहते हैं।
हम्म एब्सोल्युटली
वो क्या आज दिख सकता है? संभावना पूरी है कि दिख सकता है दीप, बिल्कुल दिख सकता है।
दिख सकता है।
और उसकी वजह ये नहीं कि ग्लोबल कमज़ोर है, और उसकी वजह ये नहीं कि अमेरिका बंद है, उसकी वजह हमारी अपनी है।
हम्म हम्म
पहली चीज़, तकनीकी तौर पर भारतीय बाजार बेहद मजबूत है। जो क्लोजिंग आपने शुक्रवार को देखी है Nifty पर, वो लाइफ टाइम हाई क्लोजिंग है, अब तक की सबसे बेहतरीन क्लोजिंग मिली है।
yes sir yes sir
और जाहिर सी बात है लाइफ टाइम हाई पर क्लोज हो रहे हैं तो इसका मतलब तो क्लियर कट आप मानकर चलें कि बाजार मजबूत है ही।
hmm
दूसरा, खरीदारी के लिहाज से देखें शुक्रवार के सेशन में ऑफकोर्स अब इन लेवल्स के आने पर ढेर सारी ब्लॉक डील्स होती हैं, बड़े बड़े ब्लॉक्स खरीदे बेचे जा रहे हैं, उनके अपने एडजस्टमेंट होते हैं।
yes sir
फिर भी नेट नेट अगर आप देखें तो लोकल फंड्स और एफ दोनों की तरफ से खरीदारी का फ्लो बरकरार है।
hmm
इसी महीने में एफ आई ऑलरेडी सोलह हज़ार करोड़ से ज़्यादा की खरीदारी जून के महीने में कर चुके हैं, सो अब जबकि महीना आधा निकला है। सो मेरे ख्याल से फ्लोज जो है वो मजबूती दे रहे हैं और अभी तक उनमें कहीं कोई रिवर्सल के संकेत है नहीं।
hmm
और नई Global Market इतने खराब है कि एफ आई अचानक से बेचने का मूड बना लें। तीसरी बात जो है हमारी इकोनॉमी के डेटा, आप देखिए डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन के जो नंबर्स आए बहुत मजबूत दिख रहे हैं, ग्यारह परसेंट के आसपास की ग्रोथ जो है वो काफ़ी बढ़िया है।
hmm
सो हर एक लिहाज से अगर आप देखें तो कहीं कोई ऐसे संकेत नहीं जिससे कि आपको डर लगे कि भाई अच्छा, इन सब के बीच में कुछ एक थोड़े बहुत मिड कैप शेयरों को छोड़ दें, थोड़े बहुत, अदरवाइज कहीं कोई यूफोरिया के भी संकेत नहीं है।
hmm hmm yes sir hmm hmm
ऐसा भी नहीं कि मतलब आ, मतलब आप किसी को भी पूछो, आ, मतलब मैं वीकेंड पर काफ़ी सोशल फंक्शंस में होता हूँ, प्रोग्राम्स में होता हूँ, मैक्सिमम दीप मतलब एक आदमी आपको ढूंढने से नहीं मिलेगा जो ओवर लीवरेज्ड है, ओवर इन्वेस्टेड है।
hmm hmm
सबको मतलब अभी भी लेना ही है, मतलब ले नहीं पाए, सबको भी अंदर फीलिंग एक ही है कि मतलब वो यूफोरिया वाली फीलिंग नहीं कि आज नहीं लिया तो कल नहीं मिलेगा, वो अभी तक नहीं है।
right right hmm
और उल्टा ये कि अंडर इन्वेस्टेड है।
hmm
सो उस लिहाज से मुझे लगता है कि आपके डाउन साइड रिस्क लिमिटेड है, अपसाइड की गुंजाइश है। बाकी तो ठीक एक नंबर है और वो नंबर आज दिख जाए, एक आध दिन बाद दिखे, क्या फ़र्क पड़ता है।
correct
बट मुझे लगता है संभावना पूरी कि आज आप लाइफ हाई की तरफ बढ़ते हुए नजर आएंगे।
आज लाइफ हाई पे तो बढ़ सकते हैं।
बन सकता है, कोई खास दूर है नहीं, आप पचास पचहत्तर पॉइंट बढ़ जाए, साठ सत्तर पॉइंट ही तो चाहिए। आठ सौ छब्बीस पे हम बंद हुए, राइट, आठ सौ सतासी का है, यानी कि साठ पॉइंट, साठ पॉइंट अगर आपका हो जाता है तो आप काम कर जाते हैं।
यस सर साठ पॉइंट
साठ पॉइंट में कौन सी बड़ी बात है। सो तैयारी कीजिए जश्न की।
तैयारी करें। वैसे आपने एक प्रॉमिस किया था अगर रिकॉर्ड हाई होगा तो कुछ करना है व्यूअर से भी हमने बोला था।
हाँ, रिकॉर्ड, हाँ व्यूअर्स से, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो हमारे दर्शकों ने कुछ वीडियोस भेजे भी हैं, आपको याद दिला दूं, अभी भी लाइफ टाइम हाई बनने में सवा नौ बजे तक यानी कि ए, ए, एक सवा घंटे का समय है।
जी। हम्म
और अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ टाइम हाई के सेलिब्रेशन का वीडियो Zee Business पर दिखे तो बस जल्दी से अपने अच्छे से कोई स्टेप्स तैयार कीजिए और भेज दीजिए हमें। तो वैसे मैंने शुक्रवार को वो ट्वीट भी डाला था और उसमें कई सारे हमारे दर्शकों के वीडियोस भी आए, रेस्पॉन्स आए, लेकिन वो डांस हम आपका देखना चाहते हैं, वो दूसरे वो इधर उधर के उठा के न भेजे, खुद का अपना डांस।
हम्म। आए रिस्पॉन्स आए हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
आप खुद हीरो हैं, है ना, हर एक बुल एक स्टार है, आप अपने आप में स्टार हैं।
करेक्ट सर, हमारे व्यूअर्स तो हैं। हम्म।
आ, तो तो डेफिनेटली तो डेफिनेटली आप अपनी तैयारी रखिए और वीडियो अभी भी भेजिए, अभी भी समय है।
हम्म। हम्म।
और दीप, इन सब में मैं पढ़ रहा था, काफ़ी ज़बरदस्त रिस्पॉन्स आया लोगों का, ट्वीट भी आया, लेकिन लोग सब सबसे ज़्यादा लोग ये कह रहे हैं कि आ, हम आपका डांस देखना चाहते हैं।
मैं वही पूछने वाला था, वीकेंड पे आपने कुछ प्रिपेयर किया कि नहीं?
हाँ हाँ, तो मैंने मैं मैं मैंने कहा कि मेरा डांस तो आप देख चुके हैं ऋतिक रोशन के साथ, अब आपको दीप का देखना चाहिए।
हाँ, वो वाला तो है। <laughs> मैं आ गया।
हाँ, सो मैं एक ही कंडीशन पे डांस करूंगा जब दीप साथ में करेंगे।
जी। अच्छा, साथ में करना है?
हाँ हाँ, तो आप अपनी तैयारी कर लीजिए।
ठीक है,
मैं तो क्या कैसा नाचता हूँ लोगों को पता है, हाँ। आपका अभी तक नहीं पता।
मैं आपको फॉलो कर लूंगा।
हाँ बस, तो चलो ठीक है, मैं और दीप साथ साथ में डांस करेंगे, नया हाई बनेगा तब, ठीक है।
हम्म, डन सर, डन।
तो चलिए, ये हमारा प्रॉमिस है।
हम्म
और बाकी आपके डांस के वीडियो जल्दी से भेजना शुरू कीजिए। ज़्यादा नहीं चाहिए, मतलब दस पंद्रह सेकंड का भी होगा तो काफ़ी है।
हम्म
मतलब एक दो अच्छे से स्टेप बढ़िया मूव बता दीजिए, थोड़ा ऐसा लगे कि मतलब हाँ, हाँ एक और चीज़, वो बहुत सारे लोग शादी वादी के वीडियो भेज रहे हैं, वो वो भाई संगीत संध्या वाले नहीं चाहिए, वो भाई निफ्टी के हाई वाले चाहिए।
हम्म हाँ हाँ
मतलब शॉर्टकट भी देखो लोगों का, कहीं शादी में डांस किया उसका भी भेज दोगे, चलो अनिल जी एडजस्ट कर लेंगे, मतलब कर भी लेता अगर दूसरों के नहीं आते तो।
करेक्ट, मिल गया।
अब दूसरे इतने आ रहे हैं तो फिर है ना न्यू हाई से वाले रिलेटेड बढ़िया कुछ जल्दी से भेजिए, फिर हम आपको दिखा आपकी वीडियो आज दिखाने वाले हैं।
हम्म हम्म अनिल जी के ट्विटर पेज पर जाइए, उनकी प्रोफाइल पर पिन्ड ट्वीट ही आपको ये मिलेगी, उसके नीचे आप अपना वीडियो हमें टैग करके भेज दीजिए। जल्दी करिए, टाइम है अभी, और हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस हम दिखाएं भी। तो चलिए सर, हमारे बाजार पर तो हाई का अटेम्प्ट है, जैसे आपने कहा डेटा भी बढ़िया आ रहा है, सारे टैक्स कलेक्शन अच्छे थे, ये एडवांस टैक्स नंबर्स और डायरेक्ट टैक्स के नंबर्स भी बढ़िया आ गए। Global market पर एक बार जस्ट टू अंडरस्टैंड बात करना चाहूँगा। वैसे अमेरिका में थोड़ा लंबा वीकेंड है इसलिए मुनाफा वसूली हुई या जो भी है वो कैसे देखना है, और पिछले हफ्ते थोड़ा कमोडिटी पर रिबाउंड आया, वैसे हम अब कमोडिटी पर रिएक्ट करना बंद चुके हैं, पचहत्तर पर ही है, बट ये अगर थोड़ा और आगे बढ़ता है तो इस पर क्या रखनी पड़ेगी नजर?
दीप, दो चीज़ें हैं।
हम्म
पहली चीज़ तो कि अमेरिका में थोड़ा कन्फ्यूजन से उस तरह वाली सिचुएशन की तरफ लोग पहुंच रहे हैं जिसमें कि फेड ने जो डराने वाले बयान दिए उस पर भरोसा आधे लोगों का है, आधे लोगों का नहीं है, उस उस वाली सिचुएशन में पहुंच रहे हैं।
हम्म हम्म
सो इसीलिए एक दिन आप बाजार को कमज़ोर देखते हैं, दूसरे दिन मजबूत, तीसरे दिन फिर से कमज़ोर।
हम्म
यही हुआ है आपकी फेड की मीटिंग के।
यही हुआ, यस सर।
जिस दिन मीटिंग आई, मीटिंग के पहले पोज चढ़ गए, दो हाई घट गए, नीचे बंद हुए, वापस थोड़ी रिकवरी आई, नेक्स्ट डे पूरी तेजी, तीसरे दिन शुक्रवार को फिर से कमज़ोर, डे लो पर।
हम्म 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 करेक्ट सर।
अब तो अभी तक अमेरिका के बाजार अपना क्लियर कट मन नहीं बना पाने कि फेड चेयरमैन के बयानों को किस तरह से पढ़ा जाए, मतलब पढ़ा समझा जाए वो अपनी जगह है, लेकिन उसके बेसिस पे मार्केट का डायरेक्शन क्या पकड़ा जाए, इसको लेकर थोड़े से अमेरिका के बाजार अभी मेरे ख्याल से समय लेना चाहते हैं।
हम्म right sir. हम्म हम्म हम्म।
और कोई ज़रूरी थोड़ी मतलब ये भाई ऐसा तो है नहीं कि मतलब अभी का भी कोई हाँ या ना करना है। आप take your own sweet time लीजिए आराम से।
Correct sir. हम्म।
और उसके लिए हमने अमेरिका को तीन दिन की छुट्टी दी है।
दी है।
हाँ, कि आराम से आप छुट्टी पर बैठिए, सोचिए, समझिए कि भाई अल्टीमेटली करना क्या है।
करेक्ट। हम्म। हम्म।
करेक्ट। सो मेरे ख्याल से एक वो रीज़न है कि अमेरिका का, अमेरिका वाले लोग मन नहीं बना पा रहे।
हम्म।
दूसरा रीज़न ये भी है कि लगातार छः दिनों से नैस्डैक बढ़ रहा था, लगातार पिछले पाँच छः दिनों से आप देखें एक दिन को छोड़ दे तो डाउ में भी तेज़ी रही है, एस एन पी मजबूत है।
हम्म। हम्म।
तीन दिनों के लंबे वीकेंड के पहले थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी और होनी भी चाहिए, होनी भी चाहिए, गलत क्या है?
हो सकता है, होनी भी चाहिए। एग्जैक्टली। हम्म।
मतलब आप हमेशा ही बढ़ते रहें क्या, कभी घटेंगे नहीं?
हम्म।
और बाय द वे बढ़ने से याद आया, क्या क्या रिकॉर्ड बना रहे हैं, मतलब गजब के हैं।
मतलब हर हफ्ते एक तो गेन आ रही है, हर हफ्ते इनके कुछ ना कुछ हो रहे हैं। एस एन पी देख लीजिए, नैस्डैक।
आठ हफ्तों से नैस्डैक ऊपर बंद हो रहा है, पाँच हफ्तों से आपका S N P five hundred ऊपर बंद हो रहा है, तीन हफ्तों से डाउ ये, ये एक बचा हुआ था, ये भी चल पड़ा, ये भी मजबूत बंद हो रहा है।
हम्म। एग्जैक्टली। डाउ बंद हो रहा है। हाँ, ये भी चल पड़ा।
और मेरे ख्याल से एस एन पी में तो मेरे ख्याल से नवंबर उन्नीस, नो, नो, नवंबर 2021 के बाद की एक में किसमें डाउ नैस्डैक में, हाँ नैस्डैक में आठ हफ्ते लगातार जो तेजी बनी है वो कोविड के पहले का रिकॉर्ड है, चार साल बाद।
हम्म। नवंबर 2021, इक्कीस, 2021 नैस्डैक। हाँ। हम्म। हाँ, चार साल बाद ऐसा हो रहा है अब।
तो मतलब कोविड के पहले का रिकॉर्ड तोड़ा है कि लगातार आठ हफ्ते, और नवंबर 21 के बाद यानी कि आप कितना हो गया करीबन 21, 22, 23, पौने दो साल,
हम्म। हम्म। यस, पौने दो साल।
पौने दो साल के बाद में आप एस एन पी को लगातार पांच हफ्ते बढ़ते देख रहे हैं।
हम्म।
तो कहाँ है मंदी?
कहाँ है मंदी? एग्जैक्टली।
न अमेरिका में रिसेशन का इंतजार करते करते लोग थक गए।
हम्म। <laughs>
दो चीज़ों का इंतजार बहुत भारी पड़ा है अमेरिका में, एक रिसेशन का, दूसरा करेक्शन का, दोनों ही नहीं आए, दोनों ही नहीं आए, मतलब वैसा हाल है।
हम्म। करेक्ट। <laughs> दोनों ही नहीं आए। हम्म।
सो आई थिंक एक आध दिन का कल भले ही छोड़ दें, बाकी तो अमेरिका तो बहुत ही मजबूत है दीप।
हम्म। हम्म। बहुत ही मजबूत है सर।
और ऐसे में एक चीज़ भले ही ठीक है, हम अपने इकोनॉमी के आंकड़ों के दम पर मजबूत हैं, सब है अपनी जगह है, लेकिन इसमें पूरा सपोर्ट ग्लोबल भी है।
हम्म। हम्म।
हमारी तेज़ी में ऐसा नहीं कि हम अके, अकेले ही बढ़ रहे हैं।
ये बात सही है सर।
हाँ, हो क्या रहा है, थोड़ा फर्क ये हो रहा है कि हम तब बढ़ गए जब डाउन नहीं बढ़ रहा था।
हम्म। हम्म।
एस एन पी तो खैर बढ़ ही रहा था, नैस्डैक भी बढ़ ही रहा था, लेकिन तब बढ़े जब डाउ नहीं बढ़ रहा था। डाउ से कनेक्शन थोड़ा तोड़ना है, ये तब तक मन बन नहीं पाया था, इसलिए हमें ऐसा लगा कि हम अकेले बढ़ रहे हैं।
Yes sir. एग्जैक्टली। हम्म।
लेकिन अब आंकड़ों को विस्तार से थोड़ा अंदर जाके देखें तो भाई और बहनों, तेजी अमेरिका में भी फुल है, कम नहीं है।
है,
और उनकी तो सिचुएशन खराब है तब तेजी है, हमारी तो अच्छी है, हम तेजी कर रहे हैं तो समझ में आता है, है ना, वो तो खराब होते हुए भी कर रहे हैं, सोचो।
एग्जैक्टली, सही बात है। हम्म। Correct sir.
So I think global support पूरा है, एक आध दिन का माहौल छोड़ दें, बाकी आई थिंक इससे बड़े अमेरिकी बाजार क्या मिलेंगे आपको, जहाँ ब्याज दरों बढ़ने का खतरा अभी भी बरकरार है, महंगाई को लेकर फेड कॉन्फिडेंट नहीं है, रिसेशन को लेकर अभी भी लोग थोड़ी चिंताएं में हैं, नौकरियों वोकरियों के आंकड़े थोड़े ढीले ढाले आ रहे हैं, फिर भी अमेरिकी बाजार मजबूत है।
हम्म। हम्म।
Hats off
Hats off. चलिए बढ़िया है। तो ग्लोबल सपोर्ट वैसे अब डे टू डे ऊपर नीचे थोड़ा हो सकता है, वैसे मूड माहौल बढ़िया है।
मजबूत है।
ठीक है सर, तो बताएं फिर आज इंतजार है रिकॉर्ड है का, बट स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए आज के लिए, संकेत क्या कह रहे हैं?
स्ट्रेटेजी आज मैंने रिकॉर्ड हाई के बाद ही की बनाई है, आप खाली करवाओ <laughs> उसके बाद आ, आ, हाँ, और रिकॉर्ड हाई के बाद दीप कुछ विशेष तैयारी भी है कि भाई आ, क्योंकि जो आम लोगों के मन में जो सवाल होते हैं रिकॉर्ड हाई पर, उन सारे सवालों के जवाब हम आपको देंगे कि व्हाट नेक्स्ट, क्या करना है आगे, पैसा बनेगा नहीं बनेगा, बना उसको प्रॉफिट बुक कर लें, क्योंकि रिकॉर्ड हाई जब भी बनते तब मूड माहौल अच्छा होता तभी बनते हैं, ख़राब माहौल में तो कभी आज तक बना नहीं है।
हम्म कुछ है ध्यान में? हाँ अच्छा सर, कोशिश पूरी है ओपनिंग पर ही हो जाए। हम्म बिल्कुल है, बात करनी है। हम्म जी हम्म हाँ हम्म हम्म यस सर, एग्जैक्टली।
और अच्छे माहौल में ख़राब माहौल में लेने का मौका है तो क्या अच्छे माहौल में देने का मौका है, ये सारे सवाल है लोगों को मन में।
हम्म हम्म
ये भी आता है म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट है तो क्या करें, एस आई पी चल रही है उसका क्या करें, पोर्टफोलियो में अच्छा पैसा आ रहा है क्या करें, और उससे सबसे बढ़कर मैं तो रह गया,
हम्म हम्म हाँ वो फीलिंग, लेफ्ट आउट फीलिंग जो होती है ना, हाँ हाँ करेक्ट, हाँ लेफ्ट आउट फीलिंग।
बस छूट गई, ट्रेन छूट गई, मैं रह गया, भाग के पकड़ूं कि रहने दूं,
हम्म ठीक है, हाँ
सबके जवाब है बनाओ आप खाली, एक बार हाई बन गया जवाब सारे मिल जाएंगे बिल्कुल।
कोशिश पूरी है सर, अटेम्प्ट करना है ज़रूर आज।
और इस वीकेंड पे कुछ नहीं किया मैंने, बहुत लंबे समय बाद वीकेंड पे मैं पूरी तरह से मुंबई में था।
हम्म कुछ नहीं किया, हाँ रिलैक्स किया,
रिलैक्स तो ठीक है, बट पढ़ाई करने के लिए टाइम पूरा मिला।
हाँ टाइम मिला, हम्म वो सब, हाँ
हाँ, पढ़ाई करने के लिए टाइम मिला, नहीं तो आमतौर पर पढ़ने के लिए वो टाइम आपको फ्लाइट्स में या ट्रैवल के दौरान मिलता है कि थोड़ा, और उसमें भी क्या पढ़ते पढ़ते वो फ्लाइट में नींद आ जाती है फिर, <laughs> है ना, कुछ कुछ डेटा बोरिंग भी बहुत होते हैं तो जल्दी से झपकी आ जाती है, फिर पता चला अरे ये तो उतरने का टाइम आ गया, फिर रह जाता है।
राइट सर, करेक्ट जी हाँ
सो, इस बार थोड़ा पढ़ने का पूरा टाइम भी मिला, सो, कुछ अच्छी सी तैयारी करके रखी है, तो I am sure कि अगर बनेगा लाइफ आई तो आपके लिए कुछ काम की बातें होंगी।
राइट हम्म
सो, ये मोमेंट मिस मत करिएगा। एक तो वो लाइफ हाई अपने देखना अपने आप में एक्सपीरियंस है, और दूसरा ये कि उसके बाद की स्ट्रेटजी भी जो बहुत काम की है उस पर भी हमारा पूरा फोकस रहेगा।
एब्सोल्युटली
जहाँ तक आज की स्ट्रेटजी का सवाल है, ग्लोबल संकेत मैंने नेगेटिव साइड पर रखे हैं, एफ आईज और घरेलू संकेत दोनों ही इन्वेस्टर्स के पॉजिटिव साइड पर हैं।
जी सर, हम्म
वायदा कारोबार के संकेत है न्यूट्रल, सेंटीमेंट और ट्रेंड है पॉजिटिव, चार पॉजिटिव, एक नेगेटिव, एक न्यूट्रल, ये आज के लिए।
राइट ओके, बड़े लेवल्स आज के लिए कुछ?
अठारह छः सौ नब्बे, अठारह सात सौ पचहत्तर, ये आज के लिए रेंज है। मुझे लगता दीप इसके नीचे जाने की हमें कोई ज़रूरत है, जाएंगे भी।
हम्म
इसी रेंज में आपको टुकड़ों टुकड़ों में खरीदारी करनी है।
हम्म
फिर भी ऑन ए सेफर साइड खाली फॉर एकेडमिक पर्पज़ आप नोट करके ले अठारह छः सौ, अठारह छः सौ साठ स्ट्रॉन्ग बाय जोन।
हम्म
ऊपर में अठारह छः सौ पैंसठ, अठारह छः सौ, अठारह नौ सौ के, सॉरी, अठारह आठ सौ पैंसठ, अठारह नौ सौ इस रेंज में जाकर देखेंगे और इस रेंज में अठारह आठ सौ अट्ठासी पर आपका हाई बन जाएगा।
हम्म हम्म
इस रेंज में जाकर पहले देखते हैं, इसके पार निकले तो अठारह नौ सौ पचास, उन्नीस हज़ार पच्चीस ये वो रेंज हो सकती है जहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होती हुई दिख सकती है। और एक जो लेवल आज मैंने दिया है उन्नीस हज़ार पच्चीस, ये आप लाइफ में पहली बार ही देख रहे होंगे।
हम्म हम्म <laughs> आ गए उन्नीस हजार के लेवल्स।
हाँ, लेकिन अगर आपको लगता है लाइफ में पहली बार देख रहे हैं तो ऐसा नहीं है, पहले भी एक बार मैं बता चुका हूँ।
हम्म हम्म अच्छा, ये वाला
हाँ, कब और कैसे वक्त आने पर आपको याद दिलाऊंगा, वक्त आने पर आपको याद दिलाऊंगा, लेकिन उन्नीस हज़ार पच्चीस में पहले बता चुका हूँ मैं।
ये थोड़ा आपको रिफ्रेश करनी पड़ेगी मेमोरी ये वाली। हाँ अच्छा, पहले आप बात कर चुके हैं इसकी।
हमारे दर्शकों में अगर किसी को याद है तो बताएं, मुझे ट्वीट करके बोलिए, और जो ये ट्वीट करके मुझे सही जवाब देगा वो भाई साहब रियल में इंटेलेक्चुअल आदमी है।
हम्म जी। हम्म
बताइए कि मैंने उन्नीस हज़ार पच्चीस का लेवल पहले कब बोला था,
ओके, इंटरेस्टिंग, डन।
किस रेफरेंस में बोला था, कब बोला था उन्नीस हज़ार पच्चीस।
हम्म तो पहली बार नहीं है जब ये आया।
हाँ, मतलब मैं ऐसे तो दे नहीं सकता वैसे, बट बोलने के लिए कि इक्कीस तोपों की सलामी दूंगा।
हम्म
हाँ, नहीं कोई वाकई में मान ले, बोले आपने नेशनल टेलीविजन पे बोला था सलामी दीजिए इक्कीस तोप, लाऊं कहाँ से, <laughs> है ना।
<laughs> बढ़िया सर।
सो कहने के लिए मतलब इंडिकेटिव समझ लिया, उतना सम्मान।
हाँ हम्म
अगर कोई मुझे ये बताएगा कि उन्नीस हज़ार पच्चीस का लेवल कहाँ से आया और इसका पहले कहाँ रेफरेंस मिला है,
चलिए बढ़िया है सर, बताइए, ट्वीट करिए, बताइए हमें।
हाँ लगाइए दिमाग के घोड़े दौड़ाइए, ठीक है, ओके।
हम्म
तो ये हो गया Nifty. Bank Nifty forty three six seventy five, forty three eight twenty five, तैंतालीस छः सौ पचहत्तर, तैंतालीस आठ सौ पच्चीस, डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज है पहला सपोर्ट।
ठीक है। हम्म
लेकिन मुझे अब पहले सपोर्ट पे थोड़ा कॉन्फिडेंस कम है, वैसे तो जाना नहीं चाहिए इसके नीचे, लेकिन फिर भी आ, इसके ठीक नीचे तैंतालीस चार सौ, तैंतालीस पाँच सौ पच्चीस स्ट्रॉन्ग बाय जोन आपके लिए निकल कर आता है बैंक निफ्टी पर।
हम्म
ऊपर की तरफ तैंतालीस हज़ार पचहत्तर, तैंतालीस हज़ार एक सौ पचहत्तर हल्की फुल्की रुकावट की रेंज, तैंतालीस हज़ार चवालीस सॉरी चवालीस हज़ार पचहत्तर, चवालीस एक सौ पचहत्तर हल्की फुल्की रुकावट की रेंज, चवालीस दो सौ पचहत्तर से चवालीस चार सौ पच्चीस, ये डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज ऐसी है जहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग भी करें, शॉर्ट भी करें, जो जो आपके मन में आए सब कुछ करें बेचने के लिहाज से दोनों ही।
हम्म ऊपर के लेवल्स, ठीक है सर, डन। आ, थोड़ा डेटा भी समझाइए सर। आई थिंक जो आज आपने वायदा कारोबार के सेंटिमेंट न्यूट्रल भी रखे हैं, क्या योगदान है डेटा का उसमें, जरा ये भी समझाइए।
हम्म तो एफ आई की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन थोड़ी सी तीन परसेंट बढ़ी है, हायर साइड पर है।
हम्म हम्म
पुट कॉल रेशियो भी थोड़ा बढ़कर आया है एक तरह से एक उनतीस, और बैंक निफ्टी का पुट कॉल रेशियो भी पॉइंट सिक्स सिक्स है, पॉइंट नाइन नाइन।
हम्म
तो थोड़ा बाजार जो हल्का था जिसकी वजह से आपने शुक्रवार को बड़ी तेजी देखी, तो शुक्रवार को आपको याद होगा हम ये बात करते हैं बहुत लाइट है, क्योंकि गुरुवार तक आपको जो भी पोजीशन कटनी कटानी थी वो हो गया, और उसके बाद शुक्रवार को इसीलिए तेजी बनने का एक बड़ा कारण ये भी था, और गुरुवार को आप ऑलरेडी पैंसठ सत्तर पॉइंट घट चुके थे निफ्टी पे, तो उसकी पूरी भरपाई कर डाली।
हम्म यस सर। हम्म हो गया था। हम्म
स्टॉप लॉसेस दे दूँ अब आपको।
जी सर।
निफ्टी पर इंट्राडे के लिए मैंने रखा है अठारह हज़ार छः सौ नब्बे और क्लोजिंग बेसिस पे है अठारह हज़ार छः सौ। छोटे स्टॉप लॉस थोड़े ऊपर की तरफ खींच कर लेकर आ रहा हूँ।
हम्म
बैंक निफ्टी पे एक ये तैंतालीस छः सौ पचहत्तर होता है, उसके पच्चीस पॉइंट नीचे फोर्टी थ्री सिक्स फिफ्टी इंट्राडे भी और क्लोजिंग भी, जिसको थोड़ा दूर का रखना है तैंतालीस चार सौ का रखें, लेकिन मेरा ये मानना है मैं बैंक निफ्टी में लॉन्ग साइड पर स्टॉप लॉस बड़े रखना नहीं चाहता, क्योंकि बैंक निफ्टी में अभी भी उतनी तेज़ी बनी नहीं जितनी बननी चाहिए। बड़ा शुक्रवार को भी हमने कहा था कि लेने का टाइम है, देने का नहीं है।
हम्म। करेक्ट सर,
गुरुवार को भी हमारी यही बात थी जब तैंतालीस चार सौ, चार सौ पचास के आसपास तक लीजिए, लेकिन वो चौवालीस हज़ार के आसपास आकर दम तोड़ रहा है, ठीक है ना।
दम तोड़ रहा है। हम्म।
इसलिए हम लेने में आराम से, और फिर कहूँगा दीप कि अगर लोअर रेंज पे मिलेगा ना तो बैंक निफ्टी भी लेना चाहिए।
हम्म। हम्म।
इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर बैंक निफ्टी, निफ्टी लीजिए और निफ्टी पहले सपोर्ट पे ही ले लीजिए।
हम्म।
लेने के लिए निफ्टी ज़्यादा बेहतर दिख रहा है, ज़्यादा मजबूत है। बैंक निफ्टी और आईटी थोड़ा सा कम परफॉर्म करेंगे।
हम्म। हम्म।
आईटी तो ढीला रह गई, बैंक निफ्टी थोड़ा उतना नहीं भागेगा जितना निफ्टी भाग रहा है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
ओके, शॉर्ट अगर आप हैं तो अठारह हज़ार नौ सौ अब आपका स्टॉप लॉस होगा। शुक्रवार को हमने अठारह आठ सौ पच्चीस दिया था।
हम्म।
इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पे दोनों आपका ट्रिगर हो जाना चाहिए, इंट्राडे में भी और क्लोजिंग में भी। नहीं किया तो आपकी मर्जी, अब कर लीजिए अठारह नौ सौ।
हम्म। ओके।
लाइफ हाई बनने के बाद अठारह नौ सौ के ऊपर फिर क्यों शॉर्ट रहना है।
हम्म।
मैं बार बार अभी भी कुछ कई बार लोग मिलते हैं, कहते हैं ऐसा है उस भाव का शॉर्ट है, अठारह हज़ार का निफ्टी शॉर्ट है, इसका शॉर्ट, क्यों भाई, क्यों जिद करते हो एक्चुअली?
हम्म।
मतलब जिद करनी है तो लॉन्ग में करो, वापस भाव आता है।
वापस भाव आता है।
अब शॉर्ट में पता नहीं ना अब कितना ऊपर जाके भाव है, तब तक आप नहीं खड़े रहो। और प्रॉब्लम क्या है दीप, वो भी कोई इशू नहीं। अब सवाल ऐसा पूछते ना फिर बड़ी तकलीफ होती है, जैसे ही काटेंगे ना वहाँ टॉप भी हो जाएगा,
हम्म। हाँ। <laughs> करेक्ट, करेक्ट।
है ना। और सपोज, सपोज आप शॉर्ट हो, आप अठारह हज़ार से शॉर्ट हो, आपने मुझे अठारह दो सौ पूछा, मैंने कहा अठारह तीन सौ पच्चीस का स्टॉप लॉस होना।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
अरे सर वो तो नहीं रखा, अच्छा चलो कोई बात नहीं अठारह पाँच सौ कर, सर वो थोड़ा वेट करते रह गया अठारह आठ सौ, फिर पता चला कभी तो मैं तो हर बार आगे दूँ, जैसे आपको अठारह नौ सौ दिया वो कटार बात पता चला लाइफ हाई बना के फिर नीचे गया, फिर और ज़्यादा तकलीफ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पहले ही स्टॉप लॉस पे ही काट लो, चौथे पांचवे का इंतजार मत करो।
वो डिसिप्लिन होना चाहिए। हाँ, वो डिसिप्लिन फॉलो करो।
हाँ तो तेजी का, इसलिए अब अठारह नौ सौ रखिए अगर नहीं है, और फिर भी जिसको और रुकना था उन्नीस हज़ार बस छोड़ो, उन्नीस हज़ार पच्चीस।
हम्म। हाँ।
हाँ ये नंबर भी तो याद दिल कराना चाहिए भाई, हमारा तो काम है आपको याद करवाना।
नंबर याद रखना है। हम्म। करेक्ट सर,
उन्नीस हज़ार पच्चीस बस, अब खुश, और आपको दो सौ पॉइंट ऊपर का दीजिए लो उन्नीस हज़ार पच्चीस के लिए।
अब खुश। ठीक है।
अभी तो आज के लिए अठारह नौ सौ ठीक है।
हम्म।
आ, बैंक निफ्टी का चवालीस हज़ार तीन सौ थोड़ा सा नीचे खींचा है मैंने, चवालीस पाँच सौ से स्टॉप लॉस, जिसको डीप रखना है चवालीस पाँच सौ रखें, अदरवाइज चवालीस दो सौ या चवालीस तीन सौ का भी आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है सर, नई पोजीशंस बताइए।
खरीदिए निफ्टी अठारह छः सौ नब्बे अठारह सात सौ पचहत्तर की रेंज में अगर आज नीचे ले भाई साहब, ये तो नीचे आने का नाम है, धीरे धीरे सुन सुन के कॉन्फिडेंस आ रहा है एसजीएक्स को। <laughs> पच्चीस हो गया ऊपर, बीस पच्चीस आता नहीं, नीचे खुलता नहीं है।
हम्म। खुलता नहीं, वो मौका मिल जाए तो और मजा आता है सर।
दो, दो तरीके हैं दीप, या तो ये रेंज में मिले तो खरीदिए अठारह छः सौ नब्बे अठारह सात सौ पचहत्तर, नहीं तो अठारह छः सौ नब्बे का स्टॉप लॉस आपको लगाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
अभी इसमें अठारह हज़ार छः सौ का स्टॉप लॉस रखिए, टारगेट अठारह आठ सौ आठ सौ पच्चीस दो छोटे टारगेट, आठ सौ साठ का मीडियम टारगेट, आठ सौ पचासी लाइफ हाई का तीसरा टारगेट, अठारह नौ सौ पच्चीस अठारह नौ सौ पचहत्तर, ये नए टारगेट हैं जो आपके सामने पहली बार मैं आपको रख रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
ठीक है, ये स्टॉक अगर मिले फ्लैट या थोड़ा नीचे तो खरीदने का मौका, ठीक है, डन।
तो खरीदने का मौका ठीक है sir got it got it hmm हम्म
अब आइए आपका बेचने का मामला। जिनको ज़रूरी है लाइफ में बेचना और कसम खा के निकले मैं शॉर्ट करूँगा ही, तो अठारह हज़ार आठ सौ साठ नौ सौ पच्चीस में करना ही चाहते हैं तो करिए, आपकी मर्जी है।
hmm हम्म
और यहाँ पर स्टॉप लॉस उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार पच्चीस जो भी आपको रखना, उन्नीस हज़ार पच्चीस कर दो। अब मैं स्टॉप लॉस उन्नीस हज़ार पच्चीस ही करूँगा, उन्नीस हज़ार पच्चीस ये आपका स्टॉप लॉस हो गया।
हम्म हम्म
टारगेट जो बनेंगे अठारह हज़ार आठ सौ पच्चीस, आठ सौ दो छोटे टारगेट, सात सौ पचास, सात सौ पच्चीस दो मीडियम टारगेट, छः सौ नब्बे का फाइनल टारगेट। ये मैं नहीं कह रहा, आपकी मर्जी से आपको करना है तो आपके लिए दिया है, जो लोग करना ही चाहते हैं उनके लिए है।
हम्म ठीक है, done, got it.
Done Bank खरीदना है forty three five twenty five, forty three six seventy five, अगर इस रेंज में आज मौका मिले ज़रूर कोशिश कीजिए खरीदारी करने की।
Bank Nifty
दो टुकड़ों में ले सकते हैं, 675 पे भी और 525 के आसपास भी, दो टुकड़ों में लीजिए। तैंतालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर ये आपका स्टॉप लॉस का लेवल होगा।
hmm
टारगेट तैंतालीस सात सौ पचास और 800 दो छोटे टारगेट है। 875, 925 और 975 तीन मीडियम टारगेट है और बड़े टारगेट के तौर पर चौवालीस हज़ार पच्चीस, चौवालीस हज़ार पचहत्तर आपके लिए होंगे। ये आपके लिए खरीदारी करने की राय निफ्टी में। अब आइए बेचने की बारी।
hmm
तो बैंक निफ्टी आपको बेचना है। बेचने के लिए दीप चौवालीस दो सौ के आसपास अच्छी जगह है, अगर आज मौका मिल जाता है और वहाँ पर पहुँचना है तो चवालीस हज़ार एक सौ पचहत्तर से लेकर चौवालीस हज़ार तीन सौ पचास ये वो रेंज है जिसमें आप शौक फरमाएं बेचने का।
hmm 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 hmm
टुकड़ों टुकड़ों में बेचिए, जैसे एक सौ पचहत्तर पे थोड़ा, दो सौ पचहत्तर पे थोड़ा और, तीन सौ पचास पे और, तीन बार दे दीजिए, ठीक है।
hmm और ठीक है। हम्म
जैसे वो करते हैं स्वाहा स्वाहा स्वाहा, तो वैसे तीन बार स्वाहा कर दीजिए, ठीक है।
हम्म तीन बार सवाल कर दिया, ठीक है।
चवालीस हज़ार पाँच सौ का स्टॉप लॉस होगा आपका, है चवालीस दो सौ पचास का स्टॉप लॉस किसने लगाया है, गजब।
हम्म पाँच सौ।
चवालीस पाँच सौ करिए भाई, इस रेंज में तो बेचना है।
हम्म हम्म
चवालीस हज़ार पाँच सौ का आपका होगा स्टॉप लॉस और टारगेट जो बनेगा चवालीस हज़ार एक सौ पच्चीस, चवालीस हज़ार पचहत्तर और चवालीस हज़ार, ये तीन छोटे टारगेट है। तैंतालीस नौ सौ पचास, तैंतालीस आठ सौ पचहत्तर और तैंतालीस आठ सौ पच्चीस तक के फाइनल टारगेट के लिए करनी है इस रेंज में बिकवाली भी। डन,
डन सर, ठीक है, हो गया काम।
हो गया काम।
ऑल राइट, सारे आ गए। एक अच्छी बात है, बीएचईएल बैन से बाहर आ गया। बैन लिस्ट में जो लगातार हम एडिशन देख रहे थे, कल फ्राइडे को एक सब्ट्रैक्शन हुआ है, बीएचईएल बाहर आ गया, बट अभी भी आठ स्टॉक्स बैन में है। Delta, India Bulls Housing, IEX, India Cement, L T Finance, Manappuram, Tata Chemicals और जी एंटरटेनमेंट। आइए फिर थोड़ा और डेटा भी समझें सर। एफआईएस का तो पूरा सपोर्ट आ गया, दो दिनों से अच्छा आ रहा है, डीआईएस का पूरा सपोर्ट है, तो फंड एक्शन तो ठीक ही था सर।
800 करोड़ की कैश में खरीदारी एफआईएस की और 680 करोड़ की लोकल फंड्स की कैश में खरीदारी, नंबर्स बढ़िया हैं।
हम्म
1180 करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स खरीदा है, 2035 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे हैं।
हम्म
नो डाउट ब्लॉक डील्स का एडजस्टमेंट है, लेकिन पैसे तो पैसे हैं भाई, आ रहे हैं मार्केट में और अच्छे आ रहे हैं, मजबूत आ रहे हैं, दमदार आ रहे हैं।
पैसे तो पैसे हैं बिल्कुल। हम्म
सो ओवरऑल नंबर्स बहुत बढ़िया हैं, इसमें कोई डाउट नहीं।
वायदा कारोबार के डेटा सीरीज के पहले दिन भरपूर, भाई साहब अब तो ये डेटा ऐसे बनने लगे हैं <laughs> खाली एक शुक्रवार को छोड़ दो, बाकी कोई दिन ऐसा नहीं जहाँ डेटा मजबूत ना हो।
हम्म।
अब आइए आज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है अठारह हज़ार आठ सौ। पच्चीस पॉइंट नीचे आ जाए तब तक भी आप कमज़ोर हैं नहीं। अठारह हज़ार आठ सौ के पुट पर तिरानवे लाख शेयर हैं, अठारह हज़ार आठ सौ के कॉल पर सड़सठ लाख शेयर हैं।
हम्म।
तो अठारह आठ सौ आपके खुलते ही पहले बेस का काम करेगा, पहली चीज़ तो ये।
करेक्ट सर। हम्म।
तो ये आपके लिए नीचे जो मजबूत सपोर्ट निकल कर आ रहा है वो आ रहा है अठारह हज़ार सात सौ एफ एन ओ डेटा के लिहाज से एक करोड़ बीस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है अठारह हज़ार सात सौ पर, हाईएस्ट है।
हम्म।
ऊपर में हल्की फुल्की रुकावट अठारह नौ सौ पे और हल्की फुल्की रुकावट उन्नीस हज़ार पे।
हम्म।
आपको एक बात बताऊँ दीप, अठारह नौ सौ और उन्नीस हज़ार दोनों जगह कॉल राइटर है ही नहीं।
हम्म। नहीं है कॉल राइटर।
अरे आई नहीं रहे, बेचने में डर लग रहा है पहली बार, कोई नहीं बेच रहा।
अरे नहीं कर रहे अभी, पोजीशन ही नहीं ले रहे। हाँ।
खाली देखो अठारह नौ सौ पे कितना, खाली सैंतालीस लाख शेयर है, क्या है, कुछ नहीं।
हम्म। उतना कन्विक्शन नहीं है अभी इनका,
और अठारह सात सौ पे पुट राइटर कितना है, एक करोड़ बीस लाख शेयर, उससे ढाई गुना।
तो सपोर्ट भी है और हाँ,
उससे आप समझो कि <laughs> किसी को भी है ना कॉल बेचने में बहुत डर लग रहा है। तो उन्नीस हज़ार तो एक बड़ा साइकोलॉजिकल लेवल है। अरे वहाँ तो बेचो, वहाँ भी सिर्फ तिरसठ लाख शेयर।
पर वहां भी नहीं है।
आज जुड़े तो पता नहीं मुझे भाई, देखो अभी तक तो नहीं है, ठीक है ना।
हम्म। अभी तक नहीं है। हम्म।
सो डेटा ज़्यादा बना नहीं है शॉर्ट साइड पे, इसीलिए पुट कॉल रेशियो आपका एक उनतीस बढ़कर आया।
हम्म।
तो ये आपके लिए निफ्टी के डेटा हो गया। बैंक निफ्टी का तो एक ही लेवल है, ले देके चवालीस हज़ार में एक और ब्रेक हुई है। चवालीस हज़ार के पुट पर और कॉल्स पर दोनों पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट एक ही स्ट्राइक प्राइस पर है।
हम्म।
सत्ताईस लाख शेयरों का पुट पे है और कॉल्स पे अड़तीस लाख शेयरों का, बस।
गॉट इट सर. ओके, तो चलिए, यह है आपके लिए पूरा इंपॉर्टेंट डेटा। इंटरेस्टिंग सेशन होना चाहिए। न्यू लाइफ हाई पर तो हमारी नज़र बनी हुई है, इसमें स्टॉक्स का भी योगदान भरपूर रहने वाला है। तो आइए लेते हैं आज का stock of the day Anil ji की तरफ से। बताएं सर।
डॉक्टर रेड्डीज के फ्यूचर्स में खरीदारी करने की राय, और आपको बताइए सेलेक्टिवली धीरे धीरे फार्मा शेयरों पर हमने व्यू बदल लिया है और स्टॉक तेजी में आ भी रहे हैं।
आ ही रहा है फोकस, बिल्कुल।
दो तीन अच्छी चीज़ें जो इसके लिए आज के लिए, एक तो यूएसएफडीए ने इनके हैदराबाद में जो एपीआई प्लांट है उसका इंस्पेक्शन पूरा कर लिया।
हम्म।
बारह से सोलह जून तक इंस्पेक्शन चला था, धन्यवाद, <laughs> बिना किसी आपत्ति के पूरा हुआ।
हम्म।
हाँ, आजकल तो मतलब यूएसएफडीए तो इनकी तीसरी आंख खुल जाए तो पूछो मत भाई साहब।
हम्म।
तो ये ये हो गया। और उससे पहले कि बारह मई को इनका श्रीकाकुलम प्लांट का भी हुआ था इंस्पेक्शन, उसके लिए ई I R issue हुआ।
हम्म। करेक्ट।
तो ये डॉक्टर रेड्डीज़ के लिए एक तो ये खबर है।
हम्म।
दूसरा है बैंक ऑफ अमेरिका बोफा की तरफ से आपके लिए ये एक रिपोर्ट भी आई है इन पर, जिन्होंने पाँच हज़ार दो सौ बीस से टारगेट बढ़ाकर पाँच हज़ार पाँच सौ किया है।
हम्म।
तो दो रीजन है, एक अमेरिकी बाजारों में जो जेनरिक बिजनेस है उसमें सुधार के संकेत आ रहे हैं और इंडियन बिजनेस तो डॉक्टर रेड्डीज़ का मजबूत कर ही रहा है।
हम्म।
तो मैंने चार टारगेट दिए दीप।
है ही।
पहले तो छोटा सा स्टॉप लॉस है सिर्फ बीस रुपये का, ज़्यादा नहीं, चार हज़ार नौ सौ का स्टॉप लॉस है।
हम्म। हम्म।
चार हज़ार नौ सौ पचपन, नौ सौ सत्तर दो छोटे टारगेट हैं। चार हज़ार नौ सौ पचानवे और पाँच हज़ार चालीस तक के फाइनल टारगेट के लिए आपको करनी है खरीदारी, और ज़्यादा गैप से ना खुले तो आपके लिए खरीदारी करने का मौका बनेगा भी।
ओके, गॉट इट. तो चलिए डॉक्टर रेड्डीज ये है आपके लिए आज का stock of the day, Anil ji की तरफ से रखेंगे इस काउंटर पर नजर। आइए फिर बाकी स्टॉक्स की भी करते हैं बातचीत। हमारी टीम है तैयार, अरमान, नुपुर और साथ ही आशीष। मॉर्निंग अरमान, बताएं ट्रिगर्स और खबरें क्या कहनी है आज?
जी गुड मॉर्निंग। कई सारी कई सारे ट्रिगर्स और खबरें भी हैं, जिसमें सबसे पहले एसबीआई जिसकी जो है एजीएम होने वाली है, जी एंटरटेनमेंट यहाँ पर सेट मामले की सुनवाई करेगा, कैनफिन होम्स बोर्ड बैठक में पूंजी जुटाने पर विचार किया जाएगा, ग्लोबल सर्विसेज जो 90 दिन का 50 परसेंट का जो लॉक इन है एंकर लॉक इन वो जो है वो खत्म होता हुआ दिखेगा, सुला वाइन यार्ड इनका जो प्री आईपीओ लॉक इन का है वो भी खत्म होता हुआ दिखेगा, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम जो है 23-24 के लिए जिसका सब्सक्रिप्शन जो है आज से शुरू हो जाएगा। कुछ नाम में बदलाव हैं स्टॉक्स में, जिसमें महिंद्रा सीआईई ऑटोमोटिव जो कि अब सीआईई ऑटोमोटिव हो जाएगा और टीटागढ़ वेगन्स जिसका नाम बदलकर टीटागढ़ रेल सिस्टम्स जो है वो होता हो जाएगा। एक्स डेट एचयूएल में है जहां पर फाइनल डिविडेंड है बाईस रुपये का। खबरों पर सबसे पहले हीरो मोटो, वहां पर आप ध्यान रखें क्योंकि Zee Business की खबर पर मोहर लगती हुई दिखी है, जिसमें एमसीए ने कंपनी की कुछ चीज़ों की जानकारी मांगी है। और अगर आपको बता दूं मैं, यह गुरुवार को जो हमने एक्सक्लूसिव स्टोरी की थी, इसके हिसाब से अगर आप देखें एमसीए ने हीरो मोटो के खिलाफ जो है जांच शुरू की है। इनकम टैक्स की जांच को आधार रखकर इन्वेस्टिगेशन जो है ऑर्डर आता हुआ दिखा है। मनापुरम फाइनेंस, यहाँ पर केरला हाईकोर्ट ने कंपनी के प्रमोटर के खिलाफ एफआईआर को खारिज किया है, जिसमें प्रमोटर और सीईओ के खिलाफ जो ईडी द्वारा दर्ज की गई एफआईआर को रद्द किया गया है। उसी के साथ साथ आरबीआई ने लगभग 20 लाख का जो है आर्थिक दंड जो है वो भी लगाया, अगर वो जिसमें अगर कुछ गोल्ड लोन अकाउंट्स के क्लासिफिकेशंस के ओवरड्यू के चलते जो है वहां पर उसके चलते उनको 20 लाख का दंड लगाया गया है। टाटा स्टील, कुछ एनुअल रिपोर्ट्स यहाँ पर एनुअल रिपोर्ट्स में हाईलाइट्स हैं, जिसमें अगर कंपनी बता रही है कि लगभग एफ वाई ट्वेंटी फोर में लगभग 16,000 करोड़ का कैपेक्स करेंगे और पूरा का पूरा वो इंटरनल अक्रूवल के जरिए जो होगा, जिसमें आप डोमेस्टिक ले लीजिए या ग्लोबल ऑपरेशन ले लीजिए, दोनों के लिए कैपेक्स किया जाएगा। और अंत में पीवीआर, जहां पर पहले दो दिन में आदि पुरुष फिल्म का कलेक्शन लगभग 240 करोड़ के आसपास रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स और खबरें। नुपुर मॉर्निंग, बताएं आपके पास कौन सी खबरें और कुछ फंड एक्शन भी हुआ है उसके बारे में भी बताएं।
बिल्कुल, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले इंटरग्लोब एविएशन, जहां पे खबरें निकल के आ रही है, कंपनी आज बड़ा ऑर्डर दे सकती है। 500 एयरबस के लिए ऑर्डर दिया जा सकता है, 5000 करोड़ तक की इसकी साइज होगी। तो इंटरग्लोब एविएशन पे आज आपको नजर रखनी है। पॉजिटिव न्यूज़ आती दिख रही है कंपनी की तरफ से। डॉक्टर रेड्डीज, जैसे कि सर बता ही रहते हैं, पॉजिटिव न्यूज़ है। यूएसएफडीए की तरफ से जो हैदराबाद की एपीआई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसका इंस्पेक्शन पूरा कर दिया गया है बिना किसी आपत्ति आपत्ति के, तो ये भी पॉजिटिव न्यूज़ है डॉक्टर रेड्डीज़ के लिए। तिलक नगर इंडस्ट्रीज, जहां पे जो शेयर वारंट्स थे प्रमोटर ग्रुप के, उन्हें इक्विटी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। करीबन 18 लाख शेयर्स अलॉट किए जाएंगे 53 के भाव पे। तो आज ये स्टॉक भी फोकस में रहेगा। टोटल अकाउंट टोटल अमाउंट अगर आप देखें तो करीबन साढ़े नौ करोड़ के आसपास का होगा। जीएमआर एयरपोर्ट पे रखनी है नज़र, क्योंकि मई के महीने का मंथली डेटा आते दिखा है। पैसेंजर ट्रैफिक की बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में 27 परसेंट की ग्रोथ आपको दिखेगी। 4 परसेंट पिछले महीने के कंपैरिजन में ग्रोथ यहाँ पे आते दिख रही है। एयरक्राफ्ट के मूवमेंट की भी बात करें तो 15 परसेंट से ग्रोथ है पिछले साल के कंपैरिजन में, और पिछले महीने से भी देखें तो आपको एक परसेंट की ग्रोथ दिखा रहा है। टेगा इंडस्ट्रीज जो ओवरहैंग था पब्लिक शेयर होल्डिंग का 25 परसेंट का जो क्राइटेरिया उसको लेकर अब प्रमोटर की तरफ से यहाँ पे शेयर्स बिकते हुए दिख रहे हैं। चार परसेंट हिस्सा बेचा है कंपनी ने, क्योंकि पहले 79 परसेंट की हिस्सेदारी थी। 19 जून से एक साल तक की अवधि के लिए हिस्सेदारी घटाई जाएगी, तो ये स्टॉक भी आज फोकस में रहने वाला है। फंड एक्शन में कल्याण ज्वेलर्स, जहाँ पे जो ब्लॉक डील हुई थी, छः परसेंट इक्विटी शेयर्स बेचे गए थे, वहाँ पे बायर्स की लिस्ट अब सामने आई है, जहाँ पे PNB Paribas, Franklin Templeton, Nomura India ने ये शेयर्स खरीदे हैं, तो ये स्टॉक भी आज फोकस में रहेगा। IQ lighting recently IPO listing हुआ था, वहाँ पे क्वांट म्यूचुअल फंड ने करीबन 12 लाख शेयर्स खरीदे 409 के भाव पे, तो ये स्टॉक भी आज फिर से फोकस में रहने वाला है। Aavas financial small cap world India ने करीबन 7 लाख शेयर्स 1350 के भाव पर बेचे, तो आवास फाइनेंशियल पे भी रखिएगा नज़र। और लास्ट में एलजी बालाकृष्णन, जहाँ पे कंपनी के प्रमोटर ने करीबन 64,000 शेयर्स खरीदे और अपनी हिस्सेदारी 5.7 परसेंट से बढ़ाकर 5.9 परसेंट कर दिए। 15 जून को ये हिस्सेदारी बढ़ाई थी, तो एलजी बालाकृष्णन भी आज फोकस में रहने वाला है।
ओके, तो काफ़ी सारा फंड एक्शन हो रहा है, रोज स्टॉक्स में भरपूर मूवमेंट आ रहा है, उस पर भी रहेगी हमारी नज़र। आइए, कई सारी ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी आई हैं वीकेंड पर, इन पर भी डालते हैं नज़र। एफआईआर। मॉर्निंग आशीष, पहले तो आज की टॉप रिपोर्ट्स बताइए।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे पहले देखिए पूरा एनबीएफसी पैक आज फोकस में रहेगा क्योंकि एचएसबीसी की तरफ से बड़ी डिटेल रिपोर्ट आई है जहां पर कहा जा रहा है कि ईपीएस साइकिल इनकी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आउट परफॉर्मेंस यहाँ पर एनबीएफसी की तरफ से देखने को मिल सकता है। अच्छी अपसाइड है तो स्टॉक्स में टारगेट प्राइस इंक्रीज किया गया। बजाज फाइनेंस पर अगर आप देखें तो खरीदारी की राय को बरकरार रखा है और जो लक्ष्य है वो सात हज़ार सत्तर से बढ़ाकर आठ हज़ार दो सौ अस्सी कर दिया है। मैंने फाइनेंस यहाँ पर डबल अपग्रेड है और जो टारगेट है दो सौ सत्तर से बढ़ाकर तीन सौ साठ कर दिया, तीन सौ पाँच की क्लोजिंग है। एसबीआई कार्ड्स यहाँ पर भी जो टारगेट है नौ सौ तीस रुपये से बढ़ाकर एक हज़ार नब्बे कर दिया। एल एन टी फाइनेंस यहाँ पर एक सौ नौ से बढ़ाकर एक सौ छियालीस कर दिया है। चोला इन्वेस्टमेंट में लगातार तेजी आती है, ग्यारह सौ अस्सी से बढ़ाकर इन्होंने जो लक्ष्य है वो तेरह सौ चालीस कर दिया है। L I C housing finance target तीन सौ सत्तर से बढ़ाकर तीन सौ अस्सी, हालांकि स्टॉक ऑलरेडी तीन सौ छियासी पर चल रहा है। और क्रेडिट एक्सेस ग्रामीण यहाँ पर भी आप देखिए चौदह सौ पचास का टारगेट है। तो पूरा एनबीएफसी पैक ऐसा है जहां आज आपको स्ट्रेंथ देखने को मिल सकती है, लेकिन साथ में एक और स्टॉक है जहां पर स्ट्रेंथ रहेगी वो है एल एन टी। मैक्वारी की तरफ से रिपोर्ट है, आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है। दो हज़ार चार सौ चालीस रुपये के लक्ष्य के लिए मान रहे कि बुलेट ट्रेन टेंडर के लिए सबसे लोएस्ट बिडर ये घोषित हुए हैं और अब तक का काफ़ी बड़ा ऑर्डर माना जा रहा है। साथ में अगर आप देखें तो एमएससीआई ने इनकी जो ईएसजी की रेटिंग है इसे भी बी से बढ़ाकर डबल बी कर दिया गया था, तो इसका भी एक असर यहाँ पर देखने को मिलेगा। अशोक लेलैंड शुक्रवार को बड़ी तेजी आई थी, आज जेफरीज की तरफ से रिपोर्ट है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, लक्ष्य एक सौ पचासी से बढ़ाकर एक सौ पचानवे कर दिया है, एक सौ चौंसठ पैंसठ के आसपास की क्लोजिंग चल रही है। साथ में अगर आप देखें तो सिटी गैस कंपनीज हैं, यहाँ पर भी आपको रखनी नज़र, और सिटी की तरफ से एक पेट रेट जो है वो इनिशिएट किया गया है। यहाँ पर अगर आप देखें तो एमजीएल पर ओवरवेट है, लेकिन गुजरात गैस यहाँ पर ये अंडरवेट की राय दे रहे हैं, तो एमजीएल पर खरीदारी की राय दी है, एक हज़ार की क्लोजिंग है, 1210 का टारगेट है, लेकिन न्यूट्रल की रेटिंग है गुजरात गैस पर, जहां पर अगर आप देखें तो 580 के आसपास का भाव चल रहा है, पाँच सौ तीस रुपये का टारगेट दिया।
ओके, तो ये तो नहीं कुछ टॉप रिपोर्ट्स, और कौन सी रिपोर्ट्स हैं Ashish?
Deepanshu, five star business finance, यहाँ पर देखिए नोमुरा ने कवरेज की शुरुआत की है खरीदारी के राय के साथ और 600 की क्लोजिंग, 750 का टारगेट है और मान रहे कि प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी बढ़िया है। फास्टेस्ट ग्रोइंग एनबीएफसी है अगर आप पीयर्स में हिसाब में देखें, और जिस प्रकार की एयूएम ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रही है, करीब करीब तीस परसेंट ग्रोथ यहाँ पर ये एस्टिमेट लगाकर चल रहे हैं, तो बड़ी अपसाइड है, प्रॉफिटेबिलिटी भी इंप्रूव होगी। 600 से का भाव है, 750 का टारगेट दिया है। नायका में बस है, मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखें एक सौ अट्ठासी रुपये के लक्ष्य के लिए, और जेफरीज ने भी खरीदारी की राय दी और मान रहे कि मैनेजमेंट की तरफ से इंडस्ट्री आउटलुक को लेकर काफ़ी पॉजिटिव कमेंट्री आ रही है, 200 का टारगेट दिया है। नोमुरा खरीदारी की राय देने एक सौ तिरासी रुपये के लक्ष्य के लिए और मैक्वायरी ने 115 की टारगेट दी, लेकिन 144 का भाव भी चल रहा है। इसके अलावा गेटवे डिस्ट्री पार्क, यहाँ पर सिटी की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, तिहत्तर की क्लोजिंग है, नब्बे रुपए का काफ़ी ऊंचा टारगेट दे रहे हैं। मान रहे कि मार्केट शेयर अगर आप देखें तो लगातार बढ़ता जा रहा है। फर-, फरीदाबाद टर्मिनल जो है यहाँ पर भी अगर आप देखें तो अगले चार से पाँच महीने में अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है, वैल्यूएशन भी अट्रैक्टिव है, तो खरीदारी की राय दे रहे हैं। लेकिन आईटी स्टॉक्स में आपको हल्का सा प्रेशर देखने को मिल सकता है क्योंकि सिटी की तरफ से कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जहां पर टारगेट कट कर दिए गए हैं। इन्फोसिस पर न्यूट्रल की रेटिंग है, लेकिन जो लक्ष्य है वो पाँच रुपये से घटा दिया है और वहां पर अगर आप देखें तो मैक्वायरी ने भी टारगेट कट किया है, चौदह सौ से घटाकर तेरह सौ दस कर दिया है। टीसीएस पर सिटी बिकवाली की राय दे रहे हैं, लक्ष्य इन्होंने दो हज़ार आठ सौ पिचहत्तर से घटाकर दो हज़ार आठ सौ पैंसठ कर दिया है। वहीं मैक्वायरी ने अपनी आउट परफॉर्म की रेटिंग के साथ टारगेट को भी बरकरार रखा है। एचसीएल टेक पर टारगेट बढ़ाया गया है, एक हज़ार पैंतीस से बढ़ाकर ग्यारह सौ पाँच, हालांकि स्टॉक चल रहा है ग्यारह सौ अड़तालीस पर। विप्रो पे भी अगर आप देखें तो लक्ष्य तीन सौ चालीस से घटाकर तीन सौ पैंतीस कर दिया है। टेक महिंद्रा पर एक हज़ार साठ रुपये के लक्ष्य के लिए मॉर्गन स्टैनली इक्वल वेट की रेटिंग को बरकरार रखे हुए हैं। और अंत में ब्रिटानिया, यहाँ पर नोमुरा की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, पाँच हज़ार पैंतालीस की क्लोजिंग है, पाँच हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये का टारगेट दिया।
ओहो, वीकेंड पर ढेर सारी रिपोर्ट्स आई है, जमकर एकदम बढ़िया, क्या बात है।
बहुत सर।
बड़ा एक्शन रहा है वीकेंड पर, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो वीकेंड पर एक्शन से मिसिंग थे, वो भी आ चुके हैं, लौट चुके हैं। आइए वक्त है पिक ऑफ द वीक का। स्वागत है आप सबका, सुप्रभात। बड़ी मुश्किल से, से वीकेंड पर अपने
इन लॉज के साथ में? हाँ हाँ
हाँ इन लोग से छूट कर आए, बंसल जी से करते हैं शुरुआत। अब वो कजिन साले नहीं बोल सकते, मतलब वो अच्छा नहीं लगा, तो उन्होंने भी ऐसा ही बोला कि वाइफ के कजिन ब्रदर्स, ऐसे नहीं बोले मेरे कजिन साले, वाइफ के कजिन ब्रदर्स से छूट कर आए बंसल जी।
हाँ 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 कजन साले, हाँ।
सुप्रभात, शुरुआत करें सर आप।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु।
सर।
देखिए अनिल जी, छूट के नहीं आया अनिल जी, एंजॉय करके आया है। वहाँ मेरी अनिल जी गर्दन भी इंजर्ड हो गई थी और मैं घबरा रहा था कहीं नेक वेक बांध के आया तो मेरी तो अनिल जी वन टू का फोर हो जाएगा Zee Business पर।
अच्छा।
तो अनिल जी सब लगे रहे स्प्रे और गोलियां देने में और गर्दन को ठीक करके अनिल जी वापस छोड़ा है।
अच्छा।
हम्म।
वाह।
और अनिल जी आपके लिए मैसेज भी आया है। देखिए अनिल जी इतनी लोकप्रियता अनिल जी, छोटी सी जगह पे गया था अनिल जी मैं, और अनिल जी मेरे को टी शर्ट दी कि 21 तारीख को योग दिवस है और अनिल जी रिक्वेस्ट करा उन्होंने कि कुछ साल पहले आपने अनिल जी Zee Business के स्टूडियो में योग करके दिखाया था, तो उन्होंने अनिल जी मेरी और मेरी और कुणाल जी की तरफ से नहीं अनिल जी, ये एक्चुअल में वहीं से उन्होंने रिक्वेस्ट करा है कि आपका लाइव योगा और वीडियोस देखना चाहते हैं वो 21 तारीख को अनिल जी इंटरनेशनल योग डे है मेरे ख्याल से।
हाँ।
और मेरे को तो Anil ji white T shirt gift में भी दी है उन्होंने, कुणाल जी का साइज उपलब्ध नहीं था तो इसलिए रह गए अनिल जी वो।
कभी भी ऐसा है ना, साइज वाइज में दिक्कत होना, बड़ा ले आओ ना, बड़े में तो आदमी फिट ही हो जाएगा, प्रॉब्लम तो छोटी वाली में ना।
हम्म।
<laughs> देखो लाना चाहे आदमी तो बहुत सारे तरीके लाने के।
करेक्ट। हम्म।
कुणाल जी आप समझ गए होंगे कि बंसल जी लाना नहीं चाहते थे बात। अच्छा, और खाली जो योग वो करेगा जिसकी टी शर्ट आई है, हमारे तो
मैं समझदार हूँ अनिल जी।
हाँ।
आई नहीं, तो जिसकी टी शर्ट आई वो योग दिवस के दिन योग करेगा। जी फिलहाल संयोग बताइए आज की पिक ऑफ द वीक का। जी बंसल जी।
अनिल, अनिल जी आज का पिक ऑफ द वीक है मेरा मारुति, काफी अच्छा लग रहा है, टेक्निकली नए हाइट्स की तरफ जाने को तैयार है। यहाँ पर ninety four eighty, nine four eight zero का स्टॉप लॉस लगाना है, अठानवे सौ पचास, नाइन्टी, नाइन एट फाइव जीरो के लक्ष्य के लिए। मारुति मेरा, अ, पिक ऑफ द वीक है। और दूसरा अनिल जी देखिए मेरे को टी शर्ट मिला है, मेरे को योग वोग नहीं आता अनिल जी, टी शर्ट पहन के सिर्फ फोटो पोस्ट कराना आता है अनिल जी, उनको लाइव योगा और लाइव वीडियो देखना अनिल जी, फोटो बोला होता तो मैं अनिल जी डिमांड पूरी कर देता, उनको योगा देखना है, वीडियो देखना है अनिल जी, उसमें फोटो खींचने से कुछ नहीं होगा, उसमें करके दिखाना पड़ेगा, एक्शन चाहिए।
हाँ। हम्म, बंसल बंसल जी के दो दिन और साल में मनाने पड़ेंगे।
हम्म। कौन से?
एक तो इंटरनेशनल जिम डे, अगर है, है तो मुझे पता नहीं, तो क्या जिम विम में जाते हैं, और दूसरा इंटरनेशनल फोटो डे।
हाँ बिल्कुल। हम्म। फोटो बना। हाँ।
<laughs> अगर इन दोनों में से कोई दिन एक या ये दोनों दिन मनाना शुरू कर दे तो उसमें बंसल जी बहुत ही आपको आगे नजर आएंगे। चलिए फिलहाल मारुति खरीदने की राय है 9480 के स्टॉप लॉस के साथ 9850, 9850 ही बताया टारगेट बंसल जी।
जी अनिल जी नाइन एट फाइव जीरो, नौ हजार आठ सौ पचास।
ओके कुणाल जी सुप्रभात, बताएं sir pick of the week.
सुप्रभात दीपांशु, सुप्रभात अनिल जी। अनिल जी देखिए, बंसल जी को आपका योग देखना है अनिल जी, लेकिन अनिल जी आप पहले ही वादा कर चुके हैं, एक और आपको कारनामा करना है।
मतलब मैं ये सब करते हुए सुन रहा हूँ, याद है तुम लोगों को क्यों ध्यान नहीं पड़ रहा है कि 9850 बोला है?
कारनामा कौन सा करना है सर, बताएं कुणाल जी, कुछ तो कारनामा करना है, वो बोल रहे हैं।
अनिल जी, अनिल जी आपको अनिल जी डांस करके दिखाना है अनिल जी, अगर हाई बन गया वो ना भूल जाइएगा अनिल जी। तो हमारा इंटरेस्ट तो अनिल जी आपका डांस देखने में है, योग तो अनिल जी कई बार हम पहले देख चुके हैं, डांस आप हमेशा एक ही करते हैं, तो डांस हो सकता है अनिल जी आज करने का मौका बन जाए, तो उसका इंतजार कर रहे हैं बेसब्री से।
अच्छा अच्छा, आपको ऑप्शन दिया जा रहा है कुणाल जी, आप आप मेरा डांस देखना चाहेंगे या दीप का देखना चाहेंगे या दोनों का?
हम्म।
अनिल जी दोनों का, दोनों का अनिल जी, एक से भले दो अनिल जी। तो अगर आप और दीप अनिल जी जुगलबंदी पे डांस करेंगे तो फिर तो अनिल जी और भी बेहतर होगा।
चलिए देखो, लोगों को है ना आप छूट दो, बस खाली पूछो, मतलब पूरी टीम का करा दें, हमारे पास तीन सौ साढ़े तीन सौ लोग हैं सारे।
हम्म। हम्म।
<laughs> चलिए तथास्तु, आज हम प्रसन्न हैं, कुणाल जी की इच्छा पूरी करेंगे।
अच्छा।
हाँ बस मैं और दीप करेंगे।
हाँ, करना है, डन।
जी कुणाल जी, अब आप हमारी इच्छा पूरी करें, बताएं sir pick of the week.
Anil ji अब देखिए आपने सवेरे इच्छा पूरी कर दी, तो अनिल जी आज आपकी इच्छा मैं दो, दो डबल पूरी करूंगा अनिल जी, क्योंकि एक नहीं अनिल जी दो स्टॉक्स मैं लेकर के आया हूं और मैं अनिल जी तय नहीं कर पा रहा था कि इन दोनों में से किसको लूं, तो मैंने सोचा दोनों को ही ले लेता हूं।
क्या बात है।
सबसे पहले है आईआरसीटीसी, जिसमें एक बड़ा ब्रेकआउट चार्ट पर आता हुआ शुक्रवार को नजर आया, एक inverse head and shoulder pattern बना है, ब्रेकआउट आया है, तो इन स्तरों पर बाय करके चलें। यहाँ पर स्टॉप लॉस छह सौ छप्पन रुपए पर 656 पर रखें। पहला टारगेट छह सौ तिरासी रुपए का, दूसरा टारगेट छह सौ नब्बे रुपए का खरीदारी की राय है आईआरसीटीसी में। और दूसरी खरीदारी की राय है अनिल जी यूबीएल में, यूनाइटेड ब्रूवरीज में खरीदारी की राय है। बड़ा शानदार चार्ट स्ट्रक्चर है, एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना है, ब्रेकआउट आया हम शुक्रवार के ट्रेड में। मुझे लगता है कि 1545, 1565 के लक्ष्य के लिए यूबीएल को बाय करें, यहाँ पर 1500 पर स्टॉप लॉस रखें।
ओके, तो यूबीएल और साथ ही साथ आपके लिए आईआरसीटीसी, ये दो स्टॉक है जहां खरीदारी करने के लिए इस हफ्ते के लिए कुणाल जी की तरफ से। हिमांशु जी गुड मॉर्निंग, बताएं सर आपकी पसंद का share.
Very good morning to you Anil ji, good morning everyone. Anil ji, इस हफ्ते का जो पिक है, जो पिक ऑफ द वीक है, वो है बी एच ई एल, यानी कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स। 87 के आसपास का फ्यूचर्स का क्लोज आता हुआ नजर आया था फ्राइडे को। और अनिल जी, जिस तरह का इसमें क्लोज बनता हुआ नजर आया, despite being in F and O ban, मुझे लगता है ये स्टॉक एक कंसोलिडेशन से निकलने के लिए तैयार है और ये मोमेंटम इस हफ्ते में पिकअप होता हुआ नजर आ सकता है। तो बी एच ई एल के फ्यूचर्स में खरीदारी करके चलने की सलाह रहेगी। पहला टारगेट अट्ठानवे रुपए का, दूसरा टारगेट एक सौ पांच रुपए का, ये दोनों टारगेट्स इस हफ्ते के लिए रहेंगे। स्टॉप लॉस चौरासी, चौरासी रुपए के नीचे के स्टॉप लॉस के साथ बी एच ई एल है मेरी तरफ से इस हफ्ते का पिक ऑफ द वीक।
आप खाली विचार करें हिमांशु जी, आपकी सेवा में हम हमेशा तत्पर हैं।
हम्म।
आपकी भावनाओं का सम्मान करते हुए हमने आज ही इस स्टॉक को बैन से बाहर निकाल दिया है। आप चाहें तो हमें धन्यवाद दे सकते हैं।
अनिल धन्यवाद।
<laughs> चलिए, तो बैन से बाहर आ चुका है भेल आज ही। आ, ये एकमात्र स्टॉक है आज जो बैन से बाहर आया, और ये इसीलिए हमने बाहर लाए कि ताकि हिमांशु जी कॉल दे पाए।
हाँ,
बाकी आठ शेयरों को अभी भी हमने बैन में रखा हुआ है, अच्छे तरीके से रखा हुआ है और वो रहेंगे भी।
रखा हुआ है। हम्म,
तो ये है भेल हिमांशु जी की तरफ से खरीदारी करने की राय।
बिल्कुल, तो बीएचईएल इस पर रखे भी नजर, थोड़ा एक्टिव था, आई थिंक तीन परसेंट ऊपर आपको फ्राइडे के सेशन में बंद भी होते हुए दिखा था। आ, कुछ और स्टॉक्स पर बात करनी है। हीरो मोटो, जो हमने खबर चलाई थी फ्राइडे को कि एमसीए के आ, तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की तरफ से हीरो मोटो के खिलाफ एक जांच शुरू की गई है कुछ मामलों को लेकर। कंपनी ने आ, फिर एक्सचेंज में डिस्क्लोजर भी डाला है, उन्होंने माना है कि हाँ एमसीए की तरफ से उन्हें नोटिस ज़रूर मिला है और उस पर कामकाज जारी है। थोड़ा उतार चढ़ाव वाला रहा है स्टॉक। एक बार chart check Bansal ji, Hero Moto का जरा देखें, अड़तीस सौ तीस का लेवल, अट्ठाईस सौ तीस माफ कीजिए, अट्ठाईस सौ तीस का लेवल।
दीपांशु, टेक्निकल स्ट्रक्चर अच्छा है, स्टॉक में एक ब्रेकआउट भी हुआ था उनतीस सौ पचास के ऊपर। इसमें अगर यहाँ देखें तो इसने सस्टेन नहीं करा और टेक्निकली करेक्शन में चल रहा है और मुझे लगता नहीं है दीपांशु नीचे में सत्ताईस सौ पचास एक अहम सपोर्ट है। देखिए, जिन्होंने शॉर्ट टर्म एक दो दिन के नजरिए से लिया था उनका जो स्टॉप लॉस था that was twenty eight seventy seven, twenty eight seventy five, वो ट्रिगर हो चुका है। जिन्होंने निवेश के नजरिए से ले रखा है सत्ताईस सौ चालीस के क्लोजिंग बेसिस के स्टॉप लॉस के साथ बने रहने की राय है।
ओके, तो ये है आपके लिए हीरो मोटोकॉर्प। देखते हैं आज ट्रेड में इस काउंटर पर कैसी मूव आती है। मनापुरम फाइनेंस, इस पर बात करनी है। आई थिंक पिछले हफ्ते भी हमने इसको टच किया था। कुणाल जी, वैसे तो वायदा कारोबार के बैन में है, बट इनके लिए अच्छी खबर आई है जो उनके promoter and CEO Nand Kumar साहब के साथ के पर ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने एफआईआर दर्ज किया था, वो केरला हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अब आगे ईडी इन्वेस्टिगेशन का क्या होगा उसका इंतजार रहेगा, बट एसेंशियली रिलीफ की बात आई कि एफआईआर इनके खिलाफ जो था वो खारिज कर दिया गया है। चार्ट देखें सर, चार सवा चार परसेंट ऊपर था, साढ़े चार परसेंट ऊपर था फ्राइडे के सेशन में।
बिल्कुल दीपांशु, नीचे के लेवल्स पर एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना और उसके बाद शुक्रवार को हमने एक अच्छा मूव आते हुए देखा। मुझे लगता है कि और ऊपर के स्तर भी देखने को मिल सकते हैं। एक कंजेशन चार्ट पर 131-32 के आसपास नजर आता है, तो मुझे लगता है कि वहां तक जा सकता है। 131, 132 पर एक स्टिफ रेजिस्टेंस है, तो हो सकता है कि वहां पर स्टॉक रुक जाए। तो वो लेवल्स हैं जिनको टारगेट मानकर जिनके पास पोजीशन है होल्ड करें फिर।
ओके, तो होल्ड करें मनापुरम, ये है आपके लिए फिलहाल है वायदा कारोबार के बैन में मनापुरम। देखते हैं आज शॉर्ट कवरिंग होती है या नहीं। तैयार है दो और खास महानुभाव हमारे साथ, सुमित जी जुड़ चुके हैं और संदीप जी भी जुड़ चुके हैं, दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। सुमित जी सुप्रभात, करें शुरुआत, बताएं sir pick of the week.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. इस हफ्ते पे, इस हफ्ते के लिए जिस स्टॉक पे नजर रखना है वो स्टॉक है H U L. F M C G stocks के अंदर मोमेंटम बन रहा है। एफ एम सी जी स्टॉक्स मेरे को लग रहा है कि यहाँ से ऊपर का मूव दिखा सकते हैं। एच यू एल के अंदर यहाँ से एक बढ़िया मूव ऊपर की तरफ देखने को मिलना चाहिए। सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ पंद्रह के आसपास एच यू एल में खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। नीचे के अंदर छब्बीस सौ साठ का इसके अंदर स्टॉप लॉस बनेगा और ऊपर में जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं, पहला टारगेट बनेगा सत्ताईस पिचहत्तर का, दूसरा टारगेट बनेगा अट्ठाईस सौ रुपए का। छब्बीस सौ साठ के स्टॉप लॉस से एच यू एल में खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा सत्ताईस पिचहत्तर, अट्ठाईस सौ के टारगेट्स के लिए।
ओके, एच यू एल ये है खरीदारी करने की राय सुमित जी की तरफ से। जैन साहब सुप्रभात, बताएं sir pick of the week.
<clears throat> बिल्कुल, very good morning Anil ji. जबरदस्त हफ्ता था और आगे भी बहुत अच्छा हफ्ता लग रहा है मुझे। आज तो हम देखिए डांस काफी लोगों का देखेंगे और मेरा भी अनिल जी नागिन डांस करने का इच्छा है, ऐसा मार्केट चल रहा है। वो अक्षय कुमार वाला, वो ऋतिक रोशन वाला तो नहीं, बट डिफरेंट डांस करने की इच्छा है पूरी। वो बारात के आगे वाले जो डांस होता है ना, घोड़ी के आगे, वैसा कुछ डांस करने की इच्छा है।
हाँ, आप, आप कर, आपने बना दिया कि बनाना बाकी है अभी?
नहीं, ब-, बनाया नहीं अनिल जी, बनाया नहीं है, मैं तो लाइव करने की इच्छा है मेरी टीवी पे,
देखो भाई साहब ऐसा है कि पहले भेज दो, हम सेंसर करेंगे। <laughs> इतनी, इतनी रिस्क कौन ले?
इसीलिए जी मैंने
देखो आपके, आपके वो खड़े तबले पे हम रिस्क ले चुके हैं, आपके गाने पे भी ले चुके
हम्म
हाँ।
हैं। तीसरी बार तो कोई भी माफ नहीं करता ना हमें। <laughs> दो गलतियों के लिए तो कोई भी माफ करे, तीसरी गलती के लिए कौन माफ करेगा? <laughs> बराबर है, बोले बार बार ये नहीं, नहीं, साहब आप में तो कलाकारी कूट कूट कर भरी है, हम सब एंजॉय करते हैं, तो बहुत बढ़िया।
करेक्ट। हम्म
सर भेजिए फटाफट वीडियो बनाकर, पहले बना लेना था, कहाँ भी मतलब आप रह गए सर। चलिए कोई बात नहीं, बताएं sir pick of the week.
या आ, देखिए, पिछले हफ्ते जो फ्राइडे को मैंने शो किया था उसमें मैंने चार पिक्स दिए थे, चार आइडियाज, उनको रिपीट कर दूं। आ, सबसे पहले तो एफएनओ पिक के तौर पे जिंदाल स्टील एंड पावर, और ये पहली बार मैं कभी भी कोई भी सेगमेंट में रेकमेंड किया हूं, तो ये इंट्राडे एफएनओ पिक के तौर पे स्टील सेगमेंट बढ़िया, मेटल्स बढ़िया लग रहे हैं थोड़े, तो ठीक है, स्टॉक टेक्निकली स्ट्रांग है। इंट्राडे कैश मार्केट पिक के तौर पे मैंने all cargo logistics, again one of the fantastic logistics company, और पोजिशनल पिक के तौर पे विंध्या टेलीलिंक्स, और लॉन्ग टर्म पिक के तौर पे मैंने सुब्रोस दिया था, जो कि ऑटो इंसिलरीज पे वैसे ही बुलिश है। तो ये चार स्टॉक्स देते मैंने। जब भी कैश मार्केट अच्छा होता तो इंट्राडे कैश मार्केट पिक भी लाते हैं फ्राइडे वाले शो में। और अब मैं अगर इस हफ्ते की बात करूं तो मैं main pick of the week, जैसे लास्ट वीक भी मैंने कुणाल जी के हिसाब से एक एमएनसी कंपनी लाई थी, और इस बार भी अगेन एक शेफलर इंडिया लिमिटेड, अगेन मेरी one of my favourite stocks है, और शेफलर इंडिया को main pick of the week माना है। और जो अब दूसरे जो एफएनओ सेगमेंट्स अगर कुछ स्टॉक्स में लाऊं, या भले कैश मार्केट ही हो, बट बढ़िया स्टॉक सेगमेंट्स, मुझे आज फार्मा बहुत बढ़िया लग रहा है, आज आपने भी अनिल जी कमेंट्री दी, तो वहां से सिप्ला और इप्का ये दो स्टॉक्स देखे जा सकते हैं, एचडीएफसी ट्विंस और बैंक ऑफ बड़ौदा बैंक्स में, और राइट्स ये बढ़िया लग रहा है, और शुगर में बलरामपुर चीनी। और डिस्क्लेमर है कि ये सारे स्टॉक्स हमने आगे पीछे क्लाइंट्स को रेकमेंड किए हुए हैं।
ओके, तो कई सारे काउंटर्स हैं जैन साहब के रेडार पर, कुछ फार्मा नेम्स भी हैं जो जैन साहब को पसंद आ रहे हैं, यहाँ पर भी रखनी है नज़र। बलरामपुर चीनी में हमने अच्छा एक्शन देखा है, ये भी आपके रेडार पर रहना चाहिए। जैन साहब, एक टाटा स्टील से जुड़ी खबर है, इस पर आपकी राय भी लेनी थी। एक तो टाटा स्टील और फिर सेक्टर के लिए क्या मायने हैं, क्योंकि टाटा स्टील सोलह हजार करोड़ रुपए का केपेक्स एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए लाइनअप कर रहा है। डोमेस्टिक और ग्लोबल दोनों एक्सपेंशन किए जाएंगे। इनका कलिंगा नगर और जो उड़ीसा का प्लांट है वहाँ पर भी ये केपेक्स की कुछ सीमा इस्तेमाल की जाएगी। कैसे समझना है सर, क्योंकि बड़ा केपेक्स टाटा स्टील लाइनअप कर रहा है तो टाटा स्टील के लिए काम आने है, और क्योंकि सेक्टर लीडर इतना बड़ा केपेक्स कर रहा है तो फिर बाकी कंपनीज पर भी इसका फर्क पड़ना चाहिए।
नहीं नहीं बिल्कुल, देखिए ये सेक्टर में कहीं ना कहीं देखिए वापस से माहौल तो बन रहा है और एक बड़ी तेजी हमने देखी थी, फिर एक बार सुस्ती भी आई है और certainly China factor is also working now और मेटल्स सारे ही अब ठीक ठाक कहीं ना कहीं एक तरीके से मान लीजिए कि बॉटमिंग आउट प्रोसेस है। और जब टाटा स्टील कोई भी मूव लेता तो सर्टेनली देखिए बहुत ही आ, सोच समझ के कैपेक्स करेंगे ये लोग, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी इन लोगों के बुक्स में डेट्स और सब होते हैं, तो ये सब चीज़ों पे तो और एक्स्ट्रा ध्यान देंगे। तो मेरे हिसाब से आ, बिल्कुल टाटा स्टील, जैसा मैंने जिंदल स्टील एंड पावर बोला, टाटा स्टील भी इनफैक्ट पिछले कुछ दिनों में शो में मैंने जिक्र किया हुआ है, बट जनरली मैं एग्रेसिवली रिकमेंड नहीं करता, बट यस जिन्होंने होल्ड कर रखा वो होल्ड करे और जिनको लेना है वो कहीं ना कहीं बाय ऑन डिप्स की रणनीति अपना सकते हैं।
ओके, तो टाटा स्टील पर रखिए नजर आज और बाकी मेटल काउंटर्स पर भी करना है फोकस। पिछले हफ्ते वैसे मेटल्स में एक अच्छा बाउंस बैक जरूर दिखा भी था। पीवीआर ये भी इंटरेस्टिंग रहने वाला है क्योंकि आदि पुरुष के जो रिव्यूज आ रहे हैं वो तो कुछ ज्यादा खास नहीं है, बट ऑक्यूपेंसी लेवल्स फिर भी ओवर द वीकेंड अच्छे रहे हैं। एनीवे हमने देखा फ्राइडे को तो स्टॉक थोड़ा गिरा था। बंसल जी, चार्ट्स पीवीआर के 1450 का लेवल दो तीन दिन पहले की जो तेजी थी वो फ्राइडे को इसने गिव अप कर दी। अब लेवल्स क्या इंपॉर्टेंट होंगे इसके लिए सर?
दीपांशु, यहाँ पर अगर आप देखें तो टेक्निकल चार्ट खराब है, ऊपर से एक नेगेटिव क्रॉसओवर यहाँ पे देखने को मिला है और एक बेरिश इनगल्फिंग कैंडल, जैसे वो आशु जी बोलते हैं ना, तेजी दिखती है, बुलिश इनगल्फिंग सबको दिखती है, बेरिश इनगल्फिंग कैंडल यहाँ पे बनी है। तो दीपांशु यहाँ से तो निकलना चाहिए और ऊपर में 1485 के ऊपर निकले तभी तेजी करनी चाहिए। और दीपांशु इसके गिरने का रीजन ये है कि मार्केट ये मान रहा था कि 120, 125 करोड़ की इसकी ओपनिंग पे कलेक्शन होगी और जो कि 30, 35, 35, 37 करोड़ के आसपास निपट गई ऑन फर्स्ट डे। तो टेक्निकल चार्ट भी खराब है और फंडामेंटल डाटा भी खराब है पीवीआर का।
हम्म तो चार्ट्स भी खराब हैं, डेटा भी खराब है। अब देखते हैं आ, आज स्टॉक पर आपको कैसा रिएक्शन आते हुए दिखता है, बट मूवी का एक्शन उतना ज़्यादा खास रहा नहीं है। इंटरग्लोब एविएशन, इसके लिए खबर आई है ये 500 एयरबस ए थ्री ट्वेंटी नियो के ऑर्डर्स दे सकती है, यानी 5000 करोड़ डॉलर का ये बड़ा ऑर्डर हो सकता है। ऑफकोर्स जरूरी नहीं कि सारा पैसा वन गो में दिया जाए, लंबे पीरियड का ये ऑर्डर होगा, बट बड़ा एक्सपेंशन इंटरग्लोब की तरफ से भी आपको आते हुए दिख रहा है। सुमित जी, चार्ट देखिए सर, इंटरग्लोब पिछले हफ्ते तो अनिल जी के भी रेडार पर था, क्या कहते हैं इसके चार्ट सर?
दीपांशु, इंडिगो के अंदर यहाँ से ऊपर का मूव देखने को मिलना चाहिए। इंडिगो के चार्ट्स मजबूत है, स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिल रहा है। 2400, 2425 के आसपास भी इसके अंदर खरीदारी की जा सकती है। जिन्होंने पोजीशंस बना रखा है वो लोग अभी होल्ड करें। इंडिगो में मेरे को लग रहा है कि यहाँ से ऊपर में पच्चीस सौ रुपए तक के लेवल आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं, तो पोजीशंस होल्ड करें। स्टॉक का जो नीचे पे चार्ट्स के ऊपर सपोर्ट दिखाई दे रहा है तेईस सौ सत्तर, तेईस सौ अस्सी के आसपास का है, ऊपर में पच्चीस सौ रुपए तक के लेवल आने वाले दिनों में इंडिगो में देखने को मिल सकते हैं।
ओके, इंटरग्लोब पर रखिए नजर। थर्सडे को स्टॉक ऑफ द डे भी था, टारगेट्स भी हमने इस पर आते हुए देखे थे। आइए और भी स्टॉक्स पर है फोकस, बाजार भी खुलने के लिए तैयार। क्या नया रिकॉर्ड लगेगा ओपनिंग पर या नहीं, थोड़ी देर में पता चलेगा।